हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आज हम बना रहे हैं गेहूँ के आटे से बना हुआ कुलचा। ये वाकई में बहुत टेस्टी लगता है और इसे आप बना सकते हैं मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में या तो लंच में या डिनर में, कभी भी बना सकते हैं और अपनी मनचाही सब्ज़ी के साथ में इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आप ब्रेकफास्ट में बना रहे हैं तो आपका ब्रेकफास्ट का स्वाद दुगना हो जाएगा और सबको बहुत पसंद आएगा। तो जल्दी से इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है गेहूँ का आटा। तो मैंने गेहूँ के आटे को एक कप लिया है और इसे हम छान लेंगे। छानने से ही होता है कि हमारे जो कुलचा है बहुत सॉफ्ट बनता है। और उसमें डाल दिया आधा चम्मच नमक, एक चम्मच डाल देंगे इसमें शुगर पाउडर और अब इसमें डाल देना है हमने जो बेकिंग सोडा होता है वो एक चौथाई चम्मच से भी कम, यानी आप चिमटी में लेंगे तो एक पिंच है वो बिल्कुल। तो और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने से ये इवनली सभी तरफ अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। और अब इसमें डाल देंगे दही। तो दही को डालने के पहले आपने बहुत अच्छे से इसे फेंट लेना है, बिल्कुल क्रीमी कर लेना है और उसके बाद ही हमें इसे मिक्स करना है। तो यहाँ मैंने बिल्कुल ताज़ा दही लिया है, खट्टा दही बिल्कुल यूज़ नहीं किया है और इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक सॉफ्ट सा डो तैयार करेंगे। जिस तरीके से हम रोटी के लिए डो लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे, इसलिए इकट्ठा पानी ना डालें। तो यहाँ हमारा डो बनके रेडी है। एक बार हम इसे अच्छे से मसल लिए हैं और अब इसे हम ढक कर 15 मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ 15 मिनट हो चुके हैं और अब हम इसे एक बार वापस अच्छे से मसल लेना है। ऐसा करने से ये बहुत जो फूल जाता है आटा वापस वो अपने पोजीशन में आता है और जब हम बेलेंगे और सेकेंगे तो वापस वो राइज अप हो जाता है। तो इसलिए हमने इसे अच्छे से मसल लिया है। और अभी हम जो पेड़ा बना रहे हैं ये हम नॉर्मल रोटी जो बनाते हैं हमने उससे थोड़ा बड़े साइज़ का पेड़ा बनाया है। तो हमने जो यूज़ करना है उसे ले लेंगे और बाकियों को ढक के रख देंगे। तो अभी चकले पे हमने डाल दिया है सूखा आटा और उस पर डाल देंगे हमने लोई बनी हुई। और उसे हमने जब बेलते वक्त में भी ध्यान देना है, बेलते वक्त इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे ज़्यादा थिक रहेगा ये। तो यहाँ मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ आप देख लीजिए ये इस तरीके से हमने इतना मोटा रखा हुआ है। आप चाहे तो इससे और भी थोड़ा सा मोटा रख सकते हैं और बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बेला है मैंने, पूड़ी की साइज़ से थोड़ा सा बड़ा बेला है। और अब इस पे हम पानी है, पानी का थोड़ा सा हाथ इस पे लगा लेंगे। तो पानी को फैला दिया है और अब इस पे डाल देंगे हम कलौंजी। तो कलौंजी सीड से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और डाल देंगे हरा धनिया। तो इसी तरीके से इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेना है और हाथ से थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये अच्छे से चिप अच्छे से चिपक जाए।
तो ये अच्छे से इस पर चिपक गया है और एक बार हम थोड़ा सा बेलन से इसे हल्के हाथों से बेलन चला लेंगे ताकि ये अच्छे से इस पर चिपक जाए। तो ये अच्छे से चिपक गया है और तवा भी गर्म है। तो हमने जिस साइड से इसे चिपकाया है उस साइड से नहीं रखते हुए उसे उल्टी साइड से हमने तवे पे रखा है और अब इसे घी लगा लेंगे और इसे अच्छे से सेक लेना है जब तक कि ये हल्का गोल्डन ब्राउन अच्छे से ना सिक जाए। तो हम इसे अच्छे से सेक लेते हैं और इसे पलट देंगे अभी और दोनों तरफ से हमें इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन सेक लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है और अभी दूसरी साइड से भी हमने घी लगाकर इसे अच्छे से सेक लिया। आप घी या तेल दोनों भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ बन के रेडी है हमारी kulcha recipe. आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और रेसिपी को लाइक करना ना भूलें। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले। Thank you for watching.